एनएसआईटी निखारता है आपकी प्रतिभा को। NSIT, a place to imagine, invent and inspire. NSIT, Amhara, Bihta, Patna.
नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके जहन में भी एक सवाल उठ रहा है, हमारे जहन में भी है, उसका जवाब नहीं मिल रहा है। तो K.C.Tyagi जी से भला बढ़िया कौन हो सकता है उस सवाल का जवाब देने के लिए। सर, धारा 370 को लेकर चर्चा हो रही है, बीजेपी के सबसे बड़ा एजेंडा है वो। क्या ये संभव है कश्मीर से धारा 370 को खत्म करना?
देखिए, 15 अगस्त 1947 को महाराजा हरि सिंह जो कश्मीर के राजा थे, उन्होंने भारतीय संघ में कश्मीर रियासत का विलय नहीं किया था। वो इसको इंडिपेंडेंट और ऑटोनॉमस रखना चाहते थे। उन्होंने भारत सरकार को और पाकिस्तान सरकार को 5 सूत्री एक कार्यक्रम पेश किया, रक्षा, वित्त और रक्षा, वित्त और गृह मंत्रालय को छोड़ करके सारे मंत्रालयों पर कश्मीर का कब्जा रहेगा। इत्तेफाक से भारत सरकार ने उसको रिजेक्ट कर दिया और पाकिस्तान ने उसको मान लिया। फिर जब अक्टूबर 28 के 27 के आसपास जब कबायले श्रीनगर एयरपोर्ट तक पहुंच गए जो पाकिस्तानी थे, तब डर और भय में महाराजा हरि सिंह ने इसका विलय किया। लेकिन ये शेख अब्दुल्ला ने नहीं, जवाहरलाल नेहरू ने नहीं, ये महाराजा हरि सिंह की लगाई हुई शर्त थी कि आर्टिकल 370 भारत के संघ में विलय की पहली ये, अ, शर्त होगी और तब ये स्वीकार किया गया।
लेकिन वो अस्थायी रूप से था प्रस्ताव कि, अ, कभी भी हट सकता है।
नहीं, क्यों हट सकता है? कश्मीर की परिस्थिति अलग थी, कश्मीर मुस्लिम मेजोरिटी स्टेट था। तय ये हुआ था कि जो मुस्लिम मेजोरिटी स्टेट है पाकिस्तान में जाएंगे, हिंदू मेजोरिटी स्टेट हिंदू, हिंदू में रहेंगे। तो मैं शेख अब्दुल्ला की भी इस बात के लिए तारीफ़ करूंगा कि उन्होंने मोहम्मद अली जिन्ना के टू नेशन थ्योरी के कंसेप्ट को रिजेक्ट करके भारतीय संघ में शामिल होने में राजा हरि सिंह की मदद की थी। आप इतिहास के पन्नों को उलटना क्यों चाहते हैं?
तो आपके हिसाब से बदलना संभव नहीं है, हटाना संभव नहीं है धारा तीन सौ।
नहीं, वो मैं, वो अप्रिय घटना होगी भारत के लिए। और मैं अटल बिहारी वाजपेयी जी का प्रशंसक भी हूँ, फॉलोअर भी हूँ। कश्मीर की समस्या को जमहूरियत, कश्मीर, कश्मीरियत के दायरे में और जमहूरियत, कश्मीरियत और तीसरा और है, अ, उसके दायरे में ही सुलझाने का प्रयास करना
सर, मैं आपसे एक बात समझना चाहता हूँ, दरअसल मुझे भी समझ नहीं है कि अगर सरकार चाहे तो हटा सकती है कि नहीं?
चाहिए। सरकार चाहे हटा सकती है, लेकिन इसके परिणाम की कल्पना आप मत कीजिए, वो अच्छा नहीं होगा देश के लिए।
कैसे हटा देगी? संविधान सभा नहीं है आपके पास, वहाँ पर, वहाँ के जम्मू कश्मीर के असेंबली द्वारा रेजोल्यूशन पास कराना पड़ेगा, और क्या क्या प्रावधान है?
नहीं, आप कश्मीर की जनता का दिल जीतने का क्यों नहीं प्रयास करते? आप उनका जिस्म जीतने का क्यों प्रयास करते हैं? लोकतंत्र में जिस्म नहीं जीते जाते हैं, दिल जीते जाते हैं।
जेडीयू कितना असहज महसूस करता है बीजेपी के इस तरह के एजेंडे से?
नहीं, ये सवाल देखिए, देश बहुत सारी समस्याओं से ग्रस्त है, नेशनल, इंटरनेशनल, आंतरिक, इसलिए ऐसे सवालों पर आम सहमति बनाने के प्रयास करने चाहिए जो हमारे स्वर्गीय नेता अटल बिहारी वाजपेयी किया करते थे।
नहीं सर, मेरा सवाल यह है कि जेडीयू कितना असहज महसूस करता है बीजेपी के इस तरह के एजेंडे से?
नहीं, हम इसको स्वीकार नहीं करते। और समाजवादी आंदोलन का एक कार्यकर्ता होने के नाते मेरे नेता जयप्रकाश नारायण ने शेख अब्दुल्ला के साथ मिलकर के कश्मीर में इसी आर्टिकल 370 के लिए देशव्यापी भ्रमण किया था। जो लोग आर्टिकल 370 हटाना चाहते हैं वो, वो श्री जयप्रकाश जी की आत्मा को भी कष्ट पहुंचा रहे हैं।
परिसीमन की जो तैयारी चल रही है उसको कैसे देखते हैं आप?
वहाँ की विधानसभा ने 2026 तक के लिए तय किया हुआ है कि परिसीमन नहीं होना चाहिए, इसलिए अगर करना भी है तो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सबको कॉन्फिडेंस में लेकर के करना चाहिए। नए विवाद उत्पन्न करने का ये समय नहीं है, क्योंकि पड़ोसी जो मुल्क है, जो अनफ्रेंडली मुल्क है पाकिस्तान, वो गिद्ध की तरह, तरह से दृष्टि लगाए बैठा है और वो कश्मीर में अपने गुर्गों के जरिए लगातार एक्टिव है।
लेकिन अगर सरकार नहीं माने, तीन सौ धारा, तीन सौ सत्तर धारा हटाने पर तुल जाए, राम मंदिर बनवाने पर आमादा हो जाए, तब जेडीयू क्या करेगा?
ऐसा नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने के लिए आज संघ प्रमुख ने भी कहा है कि फैसले का इंतजार कीजिए। देश के प्रधानमंत्री जो संविधान की शपथ लेते हैं, he is on record on saying कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कीजिए। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होगा वो बीजेपी को भी मान होगा और हमें भी मान होगा।
तो कहा जा रहा है कि योगी ने शुरुआत कर दी है उसकी।
नहीं, वो इस तरह की शुरुआत करने के लिए ना तो अधिकृत है और ना मान्य है, ये सुप्रीम कोर्ट ही तय करेगा। कोई कोर्ट को ना माने तो ये दूसरी परिस्थिति है।
तो आपने K.C.Tyagi जी से जवाब जानना चाहा था धारा 370 पर, आपको जवाब मिल गया होगा, क्योंकि इतनी बढ़िया से कोई आपको समझा भी नहीं सकता है, हम भी नहीं समझा सकते थे, इसलिए हमने आपके सवाल का जवाब K.C.Tyagi जी से ले लिया है। धारा 370 को हटाना किसी भी कीमत पर जेडीयू को मंजूर नहीं है, इतना तो आप बात समझ ही गए होंगे। आपको K.C.Tyagi जी की बात अच्छी लगे तो इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
22 वर्षों का विश्वास, दस हजार से ज्यादा डॉक्टर्स, गोल नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट।